हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरे चैनल में। आज हम बनाएँगे उड़ीसा का फेमस रेसिपी, जिसे kakara pitha बोलते हैं। और इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, टेस्टी के साथ हेल्दी भी होता है। ये सूजी और नारियल से बनता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने ताज़ा नारियल लिया है। नारियल को हमने तोड़ लिया है, तोड़ करके छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे हम जार में डाल करके पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमने पीस लिया है। पीसने के बाद हम इसे पैन में डाल देंगे। सभी नारियल को हम पैन में डालने के बाद यहाँ पर हम दो बड़े चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी डालने के बाद यहाँ पर एक छोटे से चम्मच से सौंफ लिया है, सौंफ डाल देंगे। थोड़ी सी हम इलायची पाउडर डाल देंगे। इन सभी को डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम गैस पर चढ़ा देंगे। यहाँ पर लो फ्लेम पर हम लगातार चलाते हुए सात से आठ मिनट के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पर सात से आठ मिनट होने के बाद चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया है और नारियल भी अच्छे से पक गया है। तो गैस को हम बंद कर लेंगे। ये हमारा नारियल का स्टफिंग बन के तैयार हो गया है। इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। पैन को हम खाली कर लिए हैं और पैन में हम डालेंगे एक कटोरी या कप से नाप करके दो कटोरी पानी डालेंगे यहाँ पर। दो कटोरी पानी डालने के बाद इसमें हम थोड़ी सी नमक डालेंगे। वन फोर टीस्पून नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद हम यहाँ पर एक चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी डालने के बाद एक यहाँ पर हम एक चम्मच तेल डालेंगे। इन सभी को डालने के बाद हम थोड़ी सी इलायची पाउडर डालेंगे। डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर पानी में उबाल भी आ गया है। तो उबाल आने के बाद यहाँ पर हम जिस कटोरी से पानी डाले हैं, दो कटोरी, उसी कटोरी से हम नाप करके एक कटोरी सूजी लेंगे। तो यहाँ पर हम सूजी ले लिए हैं। सूजी को हम एक हाथ से डालेंगे और एक हाथ से अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएँगे। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएँगे ताकि सूजी में गुठली ना हो। अगर एक बार डाल कर छोड़ देंगे तो इसमें गुठली हो जाएगा और इस तरह से लगातार चलाते हुए सूजी को अच्छे से मिक्स करेंगे तो गुठली नहीं होगा। और इसे हम गाढ़ा होने तक पका लेंगे।
गाढ़ा होने तक पकाने के बाद हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे हम ढक करके रख देंगे ठंडा होने के लिए। सूजी को अच्छे से ठंडा होने के बाद इसका डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए, सूजी अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसको अच्छे से हाथों से मिक्स करते हुए आटा की तरह डो तैयार कर लेंगे। अगर मिक्स करते हुए हाथ में चिपकेगा तो इसमें हम एक चम्मच तेल ले लेंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इसका डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स करके डो तैयार कर लिया है। यहाँ पर हमने तेल लिया है तो थोड़ा सा तेल हम हाथ में लगा लेंगे इस तरह से। यहाँ पर नारियल का जो स्टफिंग बनाए थे वो ले लिए हैं और सूजी का हम एक छोटा सा बॉल ले लेंगे इस तरह से। सूजी के बॉल को हम अच्छे से चिकना कर लेंगे इस तरह से। अच्छे से चिकना करने के बाद इसे हम हाथों से इस तरह से फैलाते हुए कटोरी की तरह बना लेंगे। इस तरह से कटोरी की तरह बनाने के बाद इसमें हम जो नारियल का स्टफिंग है वो चम्मच से एक चम्मच लेकर के डाल देंगे। डालने के बाद इसे हम अच्छे से हाथों से हल्का दबाते हुए इसको बंद कर लेंगे। इस तरह से हम बंद कर लेंगे। तो अच्छे से बनाने के बाद ये हमारा तैयार हो गया है एक पीठा। बाकी सभी पीठा को हम इसी तरह से बना लेंगे। यहाँ पर हमने सभी kakara pitha को बना करके तैयार कर लिया है। सभी को बनाने के बाद हम यहाँ पर पैन रखेंगे गर्म होने के लिए। अब इसमें हम तेल गरम कर लेंगे। तो यहाँ पर हम रिफाइन ऑयल डाल करके गरम कर लेंगे। अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें हम पीठा को डाल देंगे। तो यहाँ पर तेल को ज़्यादा गर्म नहीं किया है हमने, थोड़ा सा गर्म होने के बाद इसमें डाल देंगे। सभी पीठा को डालने के बाद हम उलट पलट करके अच्छे से मीडियम फ्लेम पर लाल होने तक अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर हमने तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से मीडियम फ्लेम पर पका लिया है और ये हमारा पीठा बनके तैयार हो गया है, kakara pitha. इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो दोस्तों, हेल्दी और टेस्टी kakara pitha का रेसिपी आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा, और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।